जय हिंद दोस्तों, मैं ऋतिक राज स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel form fill up की knowledge में। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि AI airport services limited, देखिए AI airport services limited ये कंपनी है एक, जो कि एयर इंडिया के मतलब फ्लाइट में जो भी ग्राउंड स्टाफ होते हैं। अब देखिए ग्राउंड स्टाफ का मतलब मैंने एयरपोर्ट के बारे में वीडियो बना रखा है जिसमें आप लोग ग्राउंड स्टाफ, देखिए जो लोग फ्लाइट पे चढ़ के ड्यूटी ना करें, मतलब वो धरती पे ड्यूटी करे, एयरपोर्ट पे ड्यूटी करे, वो सभी ग्राउंड स्टाफ में आते हैं, वो चाहे उनका पोस्ट कोई भी हो, डेस्टिनेशन कोई भी हो। तो यही ये एयरपोर्ट सर्विसेज लिमिटेड में फिर से वैकेंसी निकला हुआ है जिसे मैं आप लोगों को बताऊंगा। अगर आप यहाँ पे देखिएगा तो यहाँ पे डेट बाईस तीन दो हज़ार तेईस को ये नोटिस पब्लिश हुआ है, walk in recruitment exclusive at Nagpur airport. देखिए ये जो फॉर्म है ना, ये नागपुर एयरपोर्ट के लिए है। यहाँ पे देखिए इंडिया नेशनल, जो इंडियन नेशनल से आते हैं, मेल एंड फीमेल सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं। Baba Saheb Ambedkar international airport Nagpur, यहीं पे ये है ग्राउंड स्टाफ की ड्यूटी है। ये अभी मैं आपके सामने नोटिफिकेशन दिखा रहा हूँ अभी मैं पूरा दिखा देता हूँ अच्छे से कि किसकी किसकी वैकेंसी है, कब कब वैकेंसी है, मतलब कितनी वैकेंसी है, क्वालिफिकेशन क्या है, सैलरी क्या है, पूरा प्रोसेस मैं समझा दूंगा। फिर एप्लीकेशन फॉर्म कैसे भरे, कितने पैसे लगते हैं, सब बता दूंगा। फिर आपको कोई डाउट अंदर मन में बचेंगे तो आप कमेंट में जरूर पूछिएगा। ये तो हो गया फर्स्ट पेज। अब इसके दूसरे पेज पे बात करें तो देखिए दूसरे पेज में जो है ना, यहाँ पे प्रोसेस लिखा हुआ है स्टेशन। स्टेशन का मतलब हो गया कि आप किस एयरपोर्ट पे जॉब करेंगे, ये यहाँ पे लिखा हुआ है। तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात अलग अलग प्रकार के पोस्ट हैं। नागपुर एयरपोर्ट पे है। सबसे पहला पोस्ट है ड्यूटी ऑफिसर, दूसरा पोस्ट है जूनियर ऑफिसर पैसेंजर, तीसरा पोस्ट है जूनियर ऑफिसर टेक्निकल, तीसरा पोस्ट है, चौथा पोस्ट है कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव, और पांचवा पोस्ट है रैंप सर्विस एग्जीक्यूटिव और utility agent cum ramp driver और हैंडीमैन। यहाँ पे देखिए ड्यूटी ऑफिसर में चार पोस्ट है, जूनियर ऑफिसर पैसेंजर में एक पोस्ट है, जूनियर ऑफिसर टेक्निकल में दो पोस्ट है, कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव में सोलह पोस्ट है, रैंप सर्विस एग्जीक्यूटिव में अठारह पोस्ट है, utility agent cum ramp driver में छह पोस्ट है, हैंडीमैन में अंठानवे पोस्ट है। इसकी क्वालिफिकेशन हैंडीमैन में टेंथ पास मांगा जाता है, मेल और फीमेल दोनों लोग अप्लाई कर सकते हैं। कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव में ग्रेजुएशन पास मांगा जाता है, रैंप सर्विस एग्जीक्यूटिव में डिप्लोमा मांगा जाता है, यूटिलिटी ड्राइवर में टेंथ पास प्लस ड्राइवर का मांगा जाता है। यहाँ पे अगर देखिएगा तो ड्यूटी ऑफिसर का और जूनियर ऑफिसर पैसेंजर का और जूनियर ऑफिसर टेक्निकल का, इसमें जो इंटरव्यू होगा वो तीन अप्रैल के होंगे साढ़े नौ बजे से लेकर बारह बजे तक। कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव का चार अप्रैल को होंगे साढ़े नौ बजे से लेकर बारह अप्रैल बारह बजे तक, और रैंप सर्विस एग्जीक्यूटिव और ड्राइवर का होंगे पाँच अप्रैल को साढ़े नौ से बारह बजे तक। और हैंडीमैन में जो अंठानवे पोस्ट है, सबसे अधिक इसी में पोस्ट है, इसका जो इंटरव्यू होगा वो छः अप्रैल एंड सात अप्रैल को होंगे साढ़े नौ बजे से बारह बजे तक। ये होटल कहाँ होंगे? Hotel R D plot number पाँच, near Indian Oil petrol pump, airport road, Nagpur. यहीं पे इनका इंटरव्यू होगा, मतलब यहीं पे आपको जाना होगा इंटरव्यू देने। ये जाना कब है?
तो इसी डेट को आपको जाना है। देखिए तीन चार पाँच छः सात, आप जो भी क्वालिफिकेशन फुलफिल करते हैं उसी डेट को आप जाइएगा। इसके दूसरे पेज का हम बात करें, देखिए सबसे पहले यहाँ पे क्वालिफिकेशन लिखा हुआ है कि क्वालिफिकेशन क्या चाहिए। तो ड्यूटी ऑफिसर में ग्रेजुएशन पास मांगा गया है, प्लस में बारह साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है, जिसमें पचास साल एज लिमिट तक लोग लास्ट अप्लाई कर सकते हैं। बत्तीस हज़ार दो सौ की सैलरी है। उसके बाद इनका नेचर ऑफ ड्यूटी लिखा हुआ है, क्या काम करना होगा। फिर यहाँ पे अगर हम बात करें तो जूनियर ऑफिसर टेक्निकल में ये भी नागपुर के लिए है, यहाँ भी बताया गया है कि क्या क्या चाहिए। बैचलर डिग्री चाहिए इंजीनियरिंग में। उसके बाद यहाँ पे देखिए पच्चीस हज़ार तीन सौ की सैलरी है, अट्ठाईस साल तक जनरल आवेदन आवेदन दे सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए उसका भी नेचर ऑफ जॉब लिखा हुआ है। उसके बाद तीन नंबर में है यहाँ पे जूनियर ऑफिसर पैसेंजर, ये भी नागपुर में है, ग्रेजुएशन पास मांगा गया है, प्लस नौ साल का एक्सपीरियंस है, है तो अप्लाई कर सकते हैं। पच्चीस हज़ार तीन सौ की सैलरी है। उसके बाद यहाँ पे देखिए फिर यहाँ पे कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव में अगर आप देखिएगा तो यहाँ पे देखिए तो आपको देखिए यहाँ पे कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव में नागपुर में ये बताया गया है कि आपको ग्रेजुएशन पास आना चाहिए, प्लस में आपको एयरलाइंस टेकिंग टेक मतलब यहाँ पे टिकट एक्सपीरियंस ये सब भी आना चाहिए आपको। और यहाँ पे देखिए शुल्ड भी प्रोफिशियंस अगर प्रोफिशियंस अगर बोला गया है तो यूज भी पीसी यानी कि जो कंप्यूटर होता है उस पर आपको वर्क करना आना चाहिए। इक्कीस हज़ार सात सौ की सैलरी है। यहाँ पे देखिए जो रैम्प सर्विस एग्जीक्यूटिव में है इनको तीन साल की डिप्लोमा चाहिए और प्लस में आपको क्या है ना कि एच एम बी लाइसेंस चाहिए। देखिए यहाँ पे एच एम बी लाइसेंस चाहिए, आपको गाड़ी चलाना आना चाहिए। इक्कीस हज़ार तीन सौ की सैलरी इसमें रखा गया है। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे आप अगर आप देखिएगा तो नेचर ऑफ फंक्शन यहाँ पे ये देखिए कि आपको utility agent camp ramp driver में जो है नागपुर में है। और यहाँ पे देखिए दसवां पास प्लस में must heavy vehicle H M B licence चाहिए। उन्नीस हज़ार तीन सौ पचास रुपये की सैलरी है। इसका भी नेचर ऑफ जॉब लिखा हुआ है, क्या करना है। यहाँ पे देखिए काफ़ी लोग जो है ना वो हांडी मैन में नौ नाइन्टी एट वैकेंसी है, जिसमें काफ़ी लोग आवेदन देते हैं, क्योंकि इसमें केवल सिंपल टेंथ पास मांगा जाता है। आप देख सकते हैं हांडी मैन नागपुर में दसवीं क्लास मांगा गया है, प्लस में आपको जो है ना अंडरस्टैंड इंग्लिश लैंग्वेज, अगर इंग्लिश लैंग्वेज आपको थोड़ा बहुत आता है तो आप आवेदन दे सकते हैं। सत्रह हज़ार पाँच सौ बीस रुपये की सैलरी है, जनरल अट्ठाईस साल तक आवेदन दे सकते हैं, ओबीसी इकतीस साल तक आवेदन दे सकते हैं, एस सी एस टी तैंतीस साल तक आवेदन दे सकते हैं। उसके बाद देखिए जो इसका सिलेक्शन प्रोसेस है ना वो केवल और केवल इंटरव्यू बेस पे है, आप देख सकते हैं। इसका मतलब केवल और केवल जो है ना एक इंटरव्यू किया जाएगा और आपको सिलेक्शन दे दिए जाएंगे। उसके बाद अगर हम यहाँ पे बात करें, देखिए इंटरव्यू किसका कैसे इंटरव्यू होगा। देखिए यहाँ पे हांडी मैन में फिजिकल टेस्ट भी कराए जाते हैं। फिजिकल में क्या कराए जाते हैं तो बैग वैग उठवा के देखे जाएंगे कि आप सही से चल सकते हैं, फिजिकल आपका सही से फिट है कि नहीं, ये देखे जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए इसका जो है ना एक मार्च दो हज़ार तेईस वाल्किन इंटरव्यू है। इसका देखिए अप्लीकेशन फी, जो इसका अप्लीकेशन फी रखा गया है ना ये पाँच सौ रुपये रखा गया है, यही पाँच सौ रुपये इसमें लगते हैं। इसके अलावा एक भी पैसा आपको किसी को नहीं देना है। और यहाँ पे देखिए ओबीसी अगर आप आते हैं तो नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट बनवाना है जो कि वैलिड हो। उसके देखिए यहाँ पे पाँच सौ रुपये का जो डिमांड ड्राफ्ट बनवाना है, AI airport services limited Mumbai के नाम से ये डिमांड ड्राफ्ट बनेगा।
और लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स देखिए, अब बात आता है कि इसका एप्लीकेशन फॉर्म कैसे भरें, बाकी की प्रक्रिया जो होता है उसको कैसे करें ताकि ये जॉब आपको मिल जाए। तो मैं एप्लीकेशन फॉर्म आपको भर के दिखाता हूँ। देखिए ये जो हो गया, इसको हम साइड रखते हैं, ये हो गया आपका नोटिफिकेशन। अब ये जो है यही हो गया आपका एप्लीकेशन फॉर्म। ये सबका नोटिफिकेशन लिंक का मैं पूरा इसका ऑफिशियल वेबसाइट का सबका मैं यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन में, अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। ये देखिए इसका जो है ना यहाँ पे लिखा हुआ है फॉर ऑफिस यूज ओनली, इसका मतलब है कि आप इसको मत भरिए, इसको छोड़ दीजिए, ये सब ऑफिस में भरा जाएगा। फॉर्मेट ऑफ एप्लीकेशन यहाँ पे मुंबई एयरपोर्ट का नाम लिखा हुआ है। एक आपको recent colour passport size photo चिपकाना है और क्रॉस सिग्नेचर करना है। आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं वो पोस्ट का नाम लिखिएगा, एयरपोर्ट का यहाँ पे नागपुर लिख दीजिएगा। क्या आप एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में रजिस्ट्रेशन है तो आप इसको यस या नो पे टिक कर लीजिएगा। उसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखिए, फिर आपको एक नंबर में आपको अपना नाम लिखना है। फर्स्ट नेम में अपना फर्स्ट नेम लिखिएगा, मिडिल नेम में मिडिल नेम लिखिएगा, लास्ट नेम सर नेम में लास्ट नेम लिखिएगा, फादर्स नेम लिखिएगा, डेट ऑफ बर्थ लिखिएगा और यहाँ पे प्लेस ऑफ स्टेट मतलब आपका जन्म कहाँ हुआ है उस स्टेट का नाम चार नंबर में लिख दीजिएगा। फिर यहाँ पे अगर हम पाँच नंबर में बात करें, देखिए यहाँ पे पाँच नंबर में जो है ना, आप देखिए यहाँ पे पाँच नंबर में अपना पूरा एड्रेस लिखिएगा, डिस्ट्रिक्ट और स्टेट और पिन कोड के साथ। उसके बाद यहाँ पे देखिए ईमेल आईडी लिखा हुआ है, यहाँ पे जो मोबाइल नंबर लिखा हुआ है ना, ये मोबाइल नंबर मेरा ही है और वैलिड है। आपको अगर कोई जानकारी चाहिए तो इस पे आप कांटेक्ट करके पता कर सकते हैं इसके बारे में, केवल और केवल AI airport services limited के बारे में, क्योंकि मैं यहाँ पे जॉब किया हूँ, मुझे इसके बारे में नॉलेज है। इसके अलावा मुझे ऐसा मतलब इसके बारे में, इसके अलावा कोई कंपनी जो हो गया स्पाइस जेट, एयर, इंडिगो, इसके बारे में मुझे नॉलेज नहीं है। यहाँ पे अब उसके बाद बोल रहा है कि अगर आप मैरिटल स्टेटस, अगर आप अनमैरिड हैं तो इसमें मतलब मल्टीप्लाई का चिन्ह कर देना है, यानी कि एक्स लिख देना है। मैरिड हैं तो इसमें कर देना है, डिवोर्स है जो भी है। तो आठ नंबर में नेशनलिटी बताना है, नौ नंबर में रिलीजन बताना है, दस नंबर में आपकी मातृभाषा क्या है, ग्यारह नंबर में पैन नंबर आपको बताना है, बारह नंबर में यहाँ पे आधार नंबर बताना है, और यहाँ पे तेरह नंबर में अगर आप जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं ना उस कैटेगरी के बॉक्स में आपको क्या करना है कि एक्स, बड़ा वाला एक्स होता है या मल्टीप्लाई का चिन्ह बोल सकते, चिन्ह बोल सकते हैं, वहीं आप लगा देंगे। उसके बाद यहाँ पे बोला गया है तेरह नंबर के बी में कि अगर आप एक सर्विस मैन हैं तो आप इसको यस या नो कर दीजिए। उसके बाद हम फिर बात करें अगले पेज की, तो यहाँ पे देखिए क्या आप पुलिस सर्विस से रिटायर हैं तो इसको भी आप यस या नो कीजिए। फिर यहाँ पे बोला गया है कि अगर आप एनी गवर्नमेंट जॉब में जॉब किए हैं तो इसको भी यस नो कीजिए। उसके बाद बोला जा रहा है कि आप कौन कौन सी एग्जाम पास हैं वो यहाँ पे बताइए, tenth, twelfth, diploma, ITI, NCVT, graduation, वो सब का जानकारी दीजिए, बोर्ड का नाम लिखिए। फिर यहाँ पे किस मंथ में पास किए थे, किस डेट को वो लिखिए, रिजल्ट कब आया था, मार्कशीट पर होगा, ड्यूरेशन कितने दिन का था वो लिखिए। फिर यहाँ पे, यहाँ पे वो लिखिए कि आपको कितना परसेंट नंबर था। उसके बाद हम बात करें, ये अपना क्वालिफिकेशन डिटेल्स देने के बाद पंद्रह नंबर में आपसे पूछा जा रहा है कि आपको कौन कौन से लैंग्वेज बोलना आते हैं। तो अगर आप इंग्लिश को रीड कर सकते हैं तो इसमें इस, मतलब क्रॉस चिन्ह दे देना है, यानी कि मल्टीप्लाई का, फिर बोल सकते हैं तो क्रॉस का चिन्ह मल्टीप्लाई कर देना है, लिख सकते हैं तो ये कर देना है, फिर हिंदी में ऐसे कर देना है। फिर अगर आपको लोकल लैंग्वेज वहाँ के आते हैं जिस एयरपोर्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं तो उसको भी कर देना है। फिर यहाँ पे आपको मातृभाषा बोलना लिखना पढ़ना ही आता है तो इसमें भी सब में एक्स का चिन्ह लगा देना है, टिक सही का निशान नहीं लगाना है। फिर अगर आपको कहीं वर्क एक्सपीरियंस है तो यहाँ पे आपको सोलह नंबर में जो है ना वर्क एक्सपीरियंस की जानकारी फिल करना है पूरा अच्छे से कि कहाँ कहाँ आप काम किए हैं, आपकी पीरियड ऑफ सर्विस क्या रही थी, पोस्ट क्या रही थी, नेचर ऑफ जॉब क्या था और यहाँ पे कितने दिन का एक्सपीरियंस है। उसके बाद यहाँ पे देखिए आपसे पूछा जा रहा है कि देखिए सत्रह नंबर में कि अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है तो यहाँ पे बताइए एल एम बी है या एच एम बी है, लाइसेंस नंबर दीजिए, डेट ऑफ इशू दीजिए, वैलिड अप टू दीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है अठारह नंबर में कि आपको अगर आप जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से आते हैं तो आपको पाँच सौ रुपये का डिमांड ड्राफ्ट है, ये आपको एप्लीकेशन फॉर्म के तौर पर देना है। तो यहाँ पे आप जिस बैंक से बनवा रहे हैं उसका नाम, किस डेट को बनवा रहे हैं, डिमांड ड्राफ्ट नंबर और अमाउंट। डिमांड ड्राफ्ट से जुड़ी ऑल वीडियो मेरे यूट्यूब चैनल पर उपलब्ध है, आप वहां से जाके देख सकते हैं। तो देखिए डिमांड ड्राफ्ट जो है ना, अगर आपका बैंक खाता नहीं भी है तो आप दूसरे किसी के खाते से बनवा सकते हैं, क्योंकि ये जो होता है ना, ये मान लीजिए कि आपका फी पे करने का एक तरीका है। उसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखिए उन्नीस नंबर में कि अगर आपका कोई रिलेटिव काम कर रहा है AI airport services limited में तो उसका नाम दीजिए, उसका पद दीजिए, किस पद पे काम कर रहा है, कंपनी का नाम दीजिए, रिलेशनशिप दीजिए कि आपसे उससे क्या संबंध है। बीस नंबर में इस डिक्लेरेशन को आपको पढ़ लेना है और पढ़ने के बाद में आपको क्या करना है ना, यहाँ पे आपको अपना प्लेस लिख देना है, आप जिस जगह से फॉर्म भर रहे हैं, और यहाँ पे आपको सिग्नेचर कर देना है और यहाँ पे अपना मतलब सिग्नेचर कर देना है और यहाँ पे डेट लिख देना है। ये लिखने के बाद में आपको क्या करना है ना कि यहाँ पे देखिए, ये देखिए एप्लीकेशन फ़ी, क्या आपको एप्लीकेशन फ़ी लग रहे हैं, ये सबसे लास्ट पेज है एप्लीकेशन फ़ी। अगर आपको एप्लीकेशन फ़ी लग रहे हैं तो आप यहाँ पे यस करेंगे, अगर एस सी एस टी से आते हैं तो इसको नो कर देंगे। फिर अगर आपके पास स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट है उसका जीरोक्स लगा रहे हैं तो यस करेंगे। फिर टेंथ का अगर मैट्रिकुलेशन का मार्कशीट एंड पासिंग सर्टिफिकेट लगा रहे हैं यस करेंगे। ट्वेल्थ का लगा रहे हैं तो यस करेंगे। फर्स्ट ईयर ग्रेजुएशन का लगा रहे हैं इसको भी आपको यस करना है। जो भी डॉक्यूमेंट्स आप साथ साथ में भेज रहे हैं ना वो सब पे यहाँ पे यस यस दे देंगे। उसके बाद अगर हम बात करें, देखिए ये देखिए डोमिसाइल सर्टिफिकेट सबको लगाना है, इसको आपको यस कर देना है। फिर यहाँ पे अगर हम बात करें डोमिसाइल सर्टिफिकेट के बाद में तो यहाँ पे देखिए पैन कार्ड की कॉपी सबको लगाना है, यस कर दीजिएगा। आधार कार्ड की कॉपी सबको लगाना है, यस कर दीजिएगा। अगर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से फॉर्म भर रहे हैं तो यहाँ पे ईडब्ल्यूएस को यस कर दिया। अगर आप ड्राइवर में भर रहे हैं तो यहाँ पे ड्राइवर का भी लगा दीजिएगा। यहाँ पे देखिए driving licence both format black and मतलब बैक साइड और फ्रंट साइड सब लगा देना है। अब आपको करना क्या है ना कि ये सब फॉर्म भरने के बाद में आपको जहां पे इंटरव्यू होगा ना, देखिए जैसे मैं आपको दिखाता हूं, ये फॉर्म भर लीजिएगा और छह पेज का जो एप्लीकेशन फॉर्म था जो छह पेज का मैंने अभी भर के दिखाया, उस एप्लीकेशन फॉर्म को सभी सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट्स और जो है ना पाँच सौ रुपए का डिमांड ड्राफ्ट लेके आप इसमें से जिस भी पोस्ट के लिए एलिजिबल है, जिस भी पोस्ट के लिए आप क्वालिफिकेशन फुलफिल करते हैं, उस पोस्ट के लिए आपको फॉर्म भर के, अगर आप सभी के लिए करते हैं, सभी के लिए इंटरव्यू देना चाहते हैं तो सभी के लिए अलग अलग फॉर्म भरने होंगे एंड सभी के लिए अलग अलग से पाँच सौ रुपये का डिमांड ड्राफ्ट बनवाने होंगे। और इस डेट में आप इस देखिए, हैंडीमैन का क्या है, छः सात अप्रैल को है, रैम्प सर्विस एग्जीक्यूटिव और ड्राइवर के लिए पाँच अप्रैल को है, कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव के लिए चार अप्रैल को है, ड्यूटी ऑफिसर के लिए तीन अप्रैल को है। तो इन इन डेट को आपको साढ़े नौ बजे से लेकर साढ़े बारह बजे के बीच में, यानी कि साढ़े नौ बजे आपको होटल आरडी प्लॉट नंबर पाँच near Indian Oil petrol pump airport road Nagpur में आपको वहाँ पे रिपोर्ट करना है जाके एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में, और वहाँ पे आप इंटरव्यू देंगे। इंटरव्यू देने के दस से पंद्रह दिन के बाद आपको कॉल आते हैं और एयरपोर्ट पे जाके आपको ऑफर लेटर लेने होते हैं, फिर आप ज्वाइन हो जाएंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों को पता चल गया कि बाबा साहेब अंबेडकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट नागपुर में जो ऑफलाइन फॉर्म निकला हुआ है एयर इंडिया के तरफ से, इसका ऑफलाइन फॉर्म कैसे भरे। अगर मेरी दी हुई जानकारी आपको पसंद आता है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मैं आपसे विदा लेना चाहूँगा। तब तक आप लोग देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल form FILLUP की knowledge. मैं आपसे फिर मिलता हूँ एक और नए वीडियो में एक और नए रोजगार के समाचार के साथ। जय हिंद दोस्तों।